हेलो ऑल। इस लेक्चर में हम General Dice के बारे में थोड़ा डिटेल पढ़ेंगे कि General Dice में हम कैसे पता करते हैं कि किस नंबर के अपोजिट क्या है। और लास्ट क्लास में, लास्ट लेक्चर में देखो, लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि स्टैंडर्ड डाइस क्या होता है और General Dice क्या होता है। तो स्टैंडर्ड डाइस का तो हमने पढ़ लिया था कि ये जो लूडो वाला होता है वो स्टैंडर्ड डाइस होता है, और इसमें क्या होता है, all opposite numbers, all opposite numbers का टोटल होता है सात। तो यहाँ पे ऑल की बात हो रही है, यानी कि अगर ये डाइस है, देखो लेफ्ट में जो आपको दिख रहा है, इसकी छह साइड्स होती हैं, छह साइड्स होती हैं तभी तो छह नंबर होते हैं एक डाइस के ऊपर, one two three four five six. ठीक है, तो जितने नंबर होते हैं उतनी साइड्स होती हैं, हर साइड पे एक नंबर होता है। तो यानी कि अगर एक स्टैंडर्ड डाइस है तो यानी कि अगर ऊपर छह है तो नीचे क्या होगा, वन, क्योंकि छह और एक जो है ना अपोजिट साइड है। ठीक है, और अपोजिट का टोटल क्या होता है, सेवन होता है, और सब में ऐसा ही होता है। यानी कि जो बैक साइड है यहाँ पे चार होगा तो चार के अपोजिट क्या होगा, तीन होगा। क्यों? क्योंकि चार और तीन कितना होता है, सात होता है। ठीक है, ऐसे ही क्या बचा, दो बचा, तो यहाँ पे दो होगा तो यहाँ पे क्या होगा, पाँच होगा। ठीक है, तो ये हमने पढ़ा था जनरल डाई स्टैंडर्ड डाइस के बारे में। और स्टैंडर्ड डाइस के क्वेश्चंस अगर होंगे तो वो बहुत कम क्वेश्चंस होते हैं, पाँच परसेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं स्टैंडर्ड डाइस में। क्यों पाँच परसेंट पूछे जाते हैं? क्योंकि स्टैंडर्ड डाइस में कुछ सोचने का है ही नहीं, यानी कि अपोजिट नंबर्स का टोटल सेवन होता है। तो अगर कोई पूछेगा पाँच के अपोजिट क्या हुआ, तो पाँच के अपोजिट दो हुआ। ठीक है ना, तो ये इन दोनों का टोटल सेवन होता है। एक के अपोजिट क्या होगा, एक के अपोजिट सिक्स होगा, इनका टोटल सेवन होता है। दो के अपोजिट, दो के अपोजिट तो कर लिया है, तीन के अपोजिट, तीन के अपोजिट होगा चार, क्योंकि चार और तीन सात होता है। तो यानी कि अगर कोई डाइस है और वो आपको पता चला कि स्टैंडर्ड डाइस है, तो वो पूछेगा पाँच के अपोजिट क्या है, तो आप दो आंसर दोगे। एक के अपोजिट क्या है तो आप आंसर दोगे छह, और तीन के अपोजिट क्या है, चार। तो ये हमने पढ़ा था स्टैंडर्ड डाइस के बारे में। अब देखो General Dice क्या होता है। General Dice में क्या होता है, कोई भी एक any adjacent side total is equal to seven, मतलब अगल बगल की कोई भी एक, एनी लिखा हुआ है यहाँ पे, और यहाँ ऊपर लिखा हुआ था मैंने ऑल। ऑल का मतलब होता है सब, सारी के सारी अपोजिट साइड का टोटल सेवन होगा। और यहाँ एनी लिखा हुआ है, यानी कि अगर एक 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 भी केस ऐसा मिल जाए कि जो अगल बगल वाली साइड का टोटल सेवन है तो वो General Dice होगा। तो हो सकता है कि एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, हो सकता है तीन साइड ऐसी हो जाए जहाँ अगल बगल के जो नंबर्स हैं उनका टोटल सेवन हो जाए। ठीक है, तो यानी कि अगर मैं बोलूं कि यहाँ पे पाँच है और यहाँ पे दो है, ठीक है, तो ये पाँच और दो क्या है, ये एडजेसेंट साइड है। एडजेसेंट का मतलब अगल बगल वाली। ठीक है, तो इनका टोटल क्या हो गया, सेवन हो गया। तो जब एक मिल गया मुझे कि सेवन हो गया एडजेसेंट साइड का टोटल, तो मुझे और दूसरा चीज देखनी नहीं है। तो जब एक में ही एक केस ही मुझे ऐसा मिल गया कि एडजेसेंट साइड का टोटल सेवन है, तो फिर मुझे बाकी नंबर देखने नहीं है। ठीक है, और हो सकता है कि एक से ज्यादा भी मिल जाए, है ना। यहाँ पे मान लो छः है, यहाँ पे एक है, तो छः और एक भी सात होता है। तो एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन अगर एक भी है तो यानी कि वो क्या है, General Dice है। तो अब General Dice में हमें पता नहीं रहता है कि अपोजिट में क्या नंबर है। ठीक है, तो General Dice में अपोजिट में क्या नंबर है इसके ऊपर जब क्वेश्चन आएगा तो आप कैसे करोगे। तो देखो, इसके दो तीन केसेस होते हैं। तो कौन से केसेस होते हैं, देखो अब हम General Dice पढ़ रहे हैं, ठीक है, स्टैंडर्ड डाइस नहीं पढ़ रहे हैं। General Dice, और General Dice कौन सा होता है आपको पता है कि any adjacent side total seven होता है। ठीक है, एनी एडजेसेंट या फिर एनी टू एडजेसेंट साइड बोलो। ठीक है, तो यानी कि इसके तीन केसेस हैं कि अपोजिट नंबर क्या होगा। तो इनका पहला केस क्या है, इनका पहला केस क्या है कि जब कोई भी नंबर कॉमन नहीं है, यानी कि नो कॉमन नंबर। ठीक है, यानी कि एक साइड, एक डाइस की दो साइड दे रखी है, साइड वन दे रखी है और साइड टू दे रखी है। ठीक है, ऐसी दो साइड दे रखी होती है मोस्टली, तीन साइड भी दे रखी होंगी या फिर चार भी साइड दे रखी होंगी क्वेश्चंस के अंदर, लेकिन आप एक बार दो दो डाइस को कंपेयर करोगे, ठीक है, दो डाइस को कंपेयर करके आपको पता चल जाएगा कि किस, किसके अपोजिट क्या है। तो पहला केस तो होता है कि कोई भी नंबर कॉमन नहीं है। दूसरा क्या होता है, वन नम, एक नंबर जो है ना कॉमन होता है। ठीक है, और तीसरा क्या होता है कि दो कॉमन होते हैं नंबर्स। ठीक है, तो यहाँ पे अभी हम पढ़ रहे हैं कि अगर कोई भी कॉमन नहीं है तो किसके अपोजिट क्या है ये आप कैसे पता करोगे। तो देखो, आ, इसका रूल क्या होता है। देखो मान लो अगर मैं बोलूं कि एक डाइस है, उसमें यहाँ पे एक लिखा हुआ है, यहाँ पे तीन लिखा हुआ है, यहाँ पाँच लिखा हुआ है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे चार है, यहाँ पे छह है। अब ये देखो, इन दो डाइस को जब आप कंपेयर करोगे तो आपको पता चलेगा कि कोई भी कॉमन नंबर नहीं है। ठीक है, यानी कि एक नंबर इसमें है और इसमें नहीं है, एक तीन पाँच है या दो चार छः है, कोई भी कॉमन नंबर नहीं है इन दो डाइस के अंदर। ठीक है, तो किसके अपोजिट क्या है हम ये कैसे पता करते हैं, इसका रूल क्या है। रूल क्या है भाई, टॉप के अपोजिट, सॉरी, टॉप के अपोजिट जो होता है टॉप वाला होता है। ठीक है। और राइट के अपोजिट होता है लेफ्ट वाला, और लेफ्ट वाले के अपोजिट होता है राइट वाला। ठीक है, अब इसको करते कैसे हैं, देखो यहाँ पे देखो, ये ऊपर जो येलो वाले डाइस हैं इसमें पहले वाला क्या है, ये टॉप वाला नंबर है है ना। ऐसे यहाँ पे ये टॉप वाला नंबर है, और यहाँ पे छः जो है ये राइट वाला नंबर है। ठीक है, ऐसे यहाँ पाँच जो है ये राइट वाला नंबर है। ठीक है, ऐसे यहाँ पे दो लेफ्ट वाला है और यहाँ पे एक लेफ्ट वाला है। ठीक है, तो इस रूल के अकॉर्डिंग क्या होगा, टॉप के अपोजिट टॉप होता है, यानी कि तीन के अपोजिट है चार। ये रूल है। ठीक है, और राइट के अपोजिट है लेफ्ट, तो यानी कि यहाँ का राइट पाँच है और यहाँ का लेफ्ट दो है, तो राइट पाँच है तो अपोजिट टू है। ठीक है, और लेफ्ट के अपोजिट है राइट, लेफ्ट यहाँ पे एक है और यहाँ पे राइट है छः, तो एक के अपोजिट हो गया छः। तो ये रूल होता है जब कोई भी कॉमन नंबर नहीं होता है। ठीक है, तो यानी कि जब General Dice होता है तो General Dice में हम अपोजिट नंबर कैसे निकालते हैं, तो पहला अगर हमें देखना है कि कोई भी कॉमन नंबर नहीं है, तो जब कॉमन नंबर नहीं है तो हमारा क्या रूल हमें फॉलो करना है, टॉप के अपोजिट टॉप वाला है, राइट के अपोजिट लेफ्ट वाला है, और लेफ्ट के अपोजिट राइट वाला है, अगर कोई भी कॉमन नहीं है तो। ठीक है, अब ऐसे देखो यहाँ पे चार है, तीन है, दो है। ठीक है, यहाँ पे वन है और फाइव है और सिक्स है। ठीक है, इस केस में आप कैसे निकालोगे, यही रूल है, टॉप के अपोजिट टॉप, यानी कि टॉप के अपोजिट टॉप, यानी कि तीन के अपोजिट हो गया पाँच। ठीक है, तो क्वेश्चन आएगा कि बताओ तीन के अपोजिट कौन सा नंबर है, तो आप क्या बोलोगे, पाँच। और ऐसे ही दो के अपोजिट क्या है, राइट के अपोजिट लेफ्ट वाला, तो टू के अपोजिट क्या हो गया, वन हो गया। ठीक है, और ऐसे ही चार के अपोजिट क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो ये रूल है General Dice का। ठीक है, General Dice में ये रूल है कि अगर कोई भी नंबर दो अगर साइड्स दिख रही हैं, दो साइड्स दी हुई हैं क्वेश्चन के अंदर और उनमें कोई भी कॉमन नंबर नहीं है, तो इस तरीके से हम अ, निकालते हैं कि किस नंबर के अपोजिट क्या है। एक और क्वेश्चन देखो, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे सिक्स है। ठीक है, तो इस केस में देखो किसके अपोजिट क्या है, कोई भी कॉमन नंबर नहीं है, तो वन के अपोजिट क्या हो गया, फोर हो गया।
ठीक है, और दो के अपोजिट क्या हो गया, तीन, क्योंकि दो है यहाँ पे राइट और तीन है यहाँ पे लेफ्ट। ठीक है, तो दो के अपोजिट हो गया तीन और पाँच के अपोजिट हो गया छः। क्यों? क्योंकि पाँच यहाँ पे लेफ्ट है और छः यहाँ पे राइट है, है ना, हमने यहाँ पढ़ा था लेफ्ट के अपोजिट राइट वाला है। तो यानी कि पाँच के अपोजिट क्या होगा यहाँ पे, छः होगा। तो यानी कि देखो मैंने आपको तीन एग्जांपल बता दिए, तो आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि जब कोई भी कॉमन नंबर नहीं है दो साइड्स में तो किस तरीके से निकालते हैं, टॉप के अपोजिट टॉप, राइट के अपोजिट लेफ्ट और लेफ्ट के अपोजिट राइट। तो ये आपको लिख लेना है, नोट कर लेना है, ठीक है, इसके नोट्स बना लेने हैं। अब दूसरा केस देखते हैं कि जब एक नंबर कॉमन होगा तो कैसे करते हैं। ठीक है, तो यानी कि केस टू क्या है, case two, one digit is common. ठीक है, तो वन डिजिट कॉमन है। अगर मैं आपको बोलूं कि यहाँ पे वन है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फाइव है, ठीक है, फिर यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है और यहाँ पे सिक्स है। ठीक है, तो अब आप देख लो इजीली आपको पता चल रहा होगा कि ये जो वन है यहाँ पे ये कॉमन है और कोई नंबर कॉमन नहीं है। ठीक है, तो ये कौन सा केस हो गया, जब एक डिजिट कॉमन होता है दो दो साइड्स में एक ही डाइस की, तो हम कैसे पता करते हैं कि किसके अपोजिट क्या है। तो यहाँ पे हमें एक सीधी सी बात करनी है कि जो कॉमन नंबर है वहाँ से क्या है, हमें क्लॉकवाइज चलना है। ठीक है, तो वन से क्लॉकवाइज चलोगे तो क्या नंबर आ जाएगा, वन थ्री फाइव। ठीक है, ऐसे ही दूसरे वाले में भी क्लॉकवाइज चलना है, तो क्या आ जाएगा, वन टू और सिक्स। तो बस आ गए अपोजिट। पाँच के अपोजिट क्या है, छः है, तीन के अपोजिट दो है और वन के अपोजिट क्या हुआ है, कौन सा बचा, एक दो तीन चार, चार बचा, तो वन के अपोजिट हो गया चार। तो इस तरीके से जब एक नंबर कॉमन होता है, एक डिजिट कॉमन होता है दो साइड्स में, तो इस तरीके से हम क्लॉकवाइज चलते हैं या फिर एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हो, बात एक ही है। ठीक है, अगर मैं इसमें एंटी क्लॉकवाइज चलूं तो देखो आंसर वही आएगा। एंटी क्लॉकवाइज, सॉरी यहाँ तो पहले मैं क्लॉकवाइज चला था, ठीक है, अब एंटी क्लॉकवाइज कैसे चलोगे, वन फाइव थ्री, तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप, वन फाइव थ्री, और ऐसे ही यहाँ से जो कॉमन नंबर है वहाँ से शुरू करना है आपको, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one six two, one six two. ठीक है, तो तीन के अपोजिट दो है, देखो यहाँ पे ये भी तीन के अपोजिट दो आया था, पाँच के अपोजिट छः है, यहाँ पे ये पाँच के अपोजिट छः आया था, और जो बचा हुआ है एक के अपोजिट चार होगा। ठीक है, तो ये देखो यहाँ पे ये चीज आई थी।
ठीक है, तो यानी कि जब एक कॉमन होता है तो हमें क्या है, जो कॉमन नंबर होता है वहाँ से एक क्लॉक बनानी है, चाहे वो आप क्लॉकवाइज सर्किल बनाओ या एंटी क्लॉकवाइज बनाओ, और उस जिस तरीके से बनाया है उस तरीके से नंबर लिख देने हैं दोनों के ऊपर नीचे। तो जब ऊपर नीचे लिखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि किसके अपोजिट क्या नंबर है। तो ये वन कॉमन का रूल होता है। ठीक है, अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लो तीन पाँच छ, ठीक है, और यहाँ पे आ, पाँच चार दो। तो देखो यहाँ पे भी एक कॉमन है, कौन सा कॉमन है यहाँ पे, पाँच नंबर डिजिट जो है वो कॉमन है। ठीक है, तो अब आप कैसे करोगे, पाँच से शुरू करोगे, पाँच से शुरू करोगे और क्लॉकवाइज चलोगे या एंटी क्लॉकवाइज चलोगे, आपकी मर्जी है। तो पाँच छः तीन हो गया। ठीक है, और ऐसे यहाँ पे पाँच से शुरू करोगे कॉमन वाले नंबर से, पाँच चार दो हो गया ये, पाँच चार दो। तो ये हमारा आंसर आ गया, तीन के अपोजिट दो है, छह के अपोजिट चार है, और पाँच के अपोजिट क्या हुआ, जो बचा है वन। ठीक है, तो इस तरीके से हम निकाल लेंगे किसके अपोजिट क्या है। ऐसे ही एक और एग्जांपल है, ये देखो, टू थ्री फाइव, ठीक है, उसके बाद थ्री वन फोर। ये क्वेश्चन है, देखो यहाँ पे कौन सा कॉमन नंबर है, तीन कॉमन नंबर है, ये तीन कॉमन है यहाँ पे, और बाकी यहाँ दो पाँच है, यहाँ एक चार है, कॉमन नहीं है, यानी कि सिर्फ एक नंबर कॉमन है। तो जब एक नंबर कॉमन है तो यहाँ पे देखो क्लॉकवाइज चलो या एंटी क्लॉकवाइज चलो, यहाँ पे मैं एंटी क्लॉकवाइज कर लेता हूँ, तो यानी कि तीन दो पाँच, तीन दो पाँच, और यहाँ पे देखो यहाँ जो है क्लॉक जो कॉमन नंबर है वहाँ शुरू करेंगे, तीन चार एक। तो आपका आंसर आ गया, पाँच के अपोजिट एक है, दो के अपोजिट चार है, और तीन के अपोजिट जो बचा क्या बचा, छह बचा, तो तीन के अपोजिट है छह। तो अब आपको जब एक डिजिट कॉमन होता है दो एंगल्स में एक ही डाइस के, ठीक है ना, एक ही डाइस के जब आप दो एंगल देखते हो, दो दो अलग अलग तरीके से देखते हो, दो अलग अलग एंगल से देखते हो एक ही डाइस को, तो अगर आपको एक नंबर कॉमन, कोई भी एक डिजिट कॉमन नजर आता है तो ये वाला रूल लगेगा। ठीक है, आपको क्या ध्यान रखना है, क्लॉकवाइज चलना है, और कहाँ से चलना है, कॉमन नंबर से। ठीक है, कॉमन नंबर से, कॉमन नंबर, ठीक है, फ्रॉम कॉमन नंबर क्लॉकवाइज चलो, क्लॉकवाइज चलो या फिर एंटी क्लॉकवाइज चलो।
ठीक है, तो एंटी क्लॉकवाइज क्या हो गया, ये हो गया। तो क्लॉकवाइज चलो या एंटी क्लॉकवाइज चलो तो बात वही है, आंसर वही आएगा। बस आपको चलना कहाँ से है, आपको चलना है जो कॉमन नंबर है वहाँ से। तो मैंने तीन एग्जाम्पल बता दिए आपको, ये अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए अब। अब हम देखते हैं केस थ्री। केस थ्री क्या बोलता है, जब दो two digits are common, two digits are common, ठीक है। तो जब दो डिजिट कॉमन होंगे, यानी कि यहाँ पे चार है, यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे तीन है, ठीक है, और यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे तीन है, और यहाँ पे दो। तो यहाँ पे देखो दो कॉमन आ गए, यहाँ पे ये पाँच यहाँ पे है, पाँच यहाँ भी है, और तीन यहाँ पे है, और तीन यहाँ भी है, तो यानी कि दो नंबर कॉमन है। ठीक है, तो दो नंबर कॉमन है, इसका रूल क्या है, जो अनकॉमन नंबर है वो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। ठीक है, तो uncommon numbers are opposite to each other. ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे आपको क्या देखना है, चार के अपोजिट है दो। ठीक है, वो क्वेश्चन ये पूछेगा कि चार के अपोजिट कौन सा है, तो यहाँ इस तरीके से करेंगे। और एक और क्वेश्चन लेते हैं, वन सिक्स टू, ठीक है, फिर वन टू फोर। ठीक है, यहाँ पे क्या दो कॉमन नंबर है, एक तो एक तो आपका है वन कॉमन नंबर है और टू कॉमन नंबर है। ठीक है, तो यानी कि जो कॉमन नहीं है वो सिक्स है और यहाँ पे फोर है, तो सिक्स के अपोजिट क्या हो गया, फोर हो गया। इस तरीके से निकाल लेंगे हम। ठीक है, ऐसे ही एक और एग्जांपल देखो, चार तीन एक, और यहाँ पे एक दो तीन। ठीक है, यहाँ पे दो कॉमन नंबर हो गए, एक यहाँ भी है और यहाँ भी है, और तीन नंबर यहाँ भी है और यहाँ भी है। तो अनकॉमन क्या बचा, चार बचा, और यहाँ दो बचा, तो यहाँ पे चार के अपोजिट क्या होगा, दो होगा। तो इस तरीके से जब दो डिजिट कॉमन होते हैं तो हम निकाल लेते हैं किसके अपोजिट क्या है। ठीक है, ऐसे ही एक क्वेश्चन है, मान लो उसमें तो दो की जगह तीन चार दे रखे हैं। ठीक है, दो की जगह तीन चार दे रखे हैं, तो क्या है, किसी में तो आपका किसी में तो हो सकता है कि एक नंबर कॉमन हो, किसी में दो नंबर कॉमन हो, ठीक है, तो या किसी में एक भी कॉमन नहीं हो, तो सारे रूल लगा के देख लो, है ना। ऐसे दो डाइस पकड़ लो जिन पे कोई कॉमन नहीं है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे वन फोर थ्री है और यहाँ पे क्या है, टू फाइव और सिक्स। तो अगर इस अगर ये दे रखे हैं, तीन एंगल दे रखे हैं, एक दो और तीन, एक ही एक ही क्यूब के तीन एंगल दे रखे हैं, तो अगर आप इसको और इसको कंपेयर कर लोगे तो यहाँ पे क्या होगा, one four three two five six, तो कोई भी कॉमन नहीं है। तो जब कोई भी कॉमन नहीं है तो आपको पता ही है कैसे करते हैं, ठीक है ना। ये तो मैंने ऐसे ही बता दिया नंबर, ठीक है। तो यानी कि तीन चार जब डाइस के एंगल दे रखे होते हैं तो देखो कुछ में एक कॉमन होगा, कुछ में एक भी कॉमन नहीं होगा, कुछ कुछ में दो कॉमन होंगे। तो इस तरीके से ना आपको पता चल जाएगा, जब आपको पता होगा कि जब कॉमन नहीं होते तो कैसे निकालते हैं किसके अपोजिट क्या है, और जब एक कॉमन होता है तो कैसे निकालते हैं, और जब दो कॉमन होता है तो कैसे निकालते हैं। तो ये देखो ये ही सारे केसेस थे General Dice के अंदर, क्योंकि General Dice में हमें पता नहीं रहता है कि अपोजिट वाला नंबर क्या है, ठीक है। स्टैंडर्ड डाइस का तो हमें पता है, स्टैंडर्ड डाइस में क्या होता है, अपोजिट नंबर्स का टोटल सेवन होता है। तो अगर एक जगह पाँच है तो अपोजिट में सात होगा, एक जगह चार है तो अपोजिट में तीन होगा, ठीक है, एक जगह छह है तो अपोजिट में उसके एक होगा। तो स्टैंडर्ड डाइस में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। General Dice में अपोजिट में क्या होगा, तो उसके ये तीन केसेस हैं जो आपने अभी देखे हैं। पहला पहला केसेस क्या है कि कोई भी कॉमन नंबर नहीं है, ठीक है, नो कॉमन डिजिट। दूसरा क्या है, वन कॉमन डिजिट, ठीक है, और तीसरा केस क्या है, टू कॉमन डिजिट, जो हमने अभी अभी किया है। तो ये जो अलग अलग केसेस है मैंने आपको डाइस के बताए हैं। इसके बाद हम क्या है डाइस के क्वेश्चंस करेंगे, और ये जितना भी हमने पढ़ा है General Dice के बारे में और स्टैंडर्ड डाइस के बारे में, उसके ऊपर हम क्वेश्चंस करेंगे। तो जब क्वेश्चन करोगे ना, सबसे पहले आप क्या देखना है, अलग अलग एंगल्स दिए हुए होते हैं, तो सबसे पहले आपको बस प्लस माइनस करके ये देखना है कि ये ये General Dice है या स्टैंडर्ड डाइस है ना। तो अगल बगल के नंबर जोड़ लो, और कोई भी अगर सेवन आ रहा है तो यानी कि वो General Dice है, और सेवन नहीं आ रहा है तो वो स्टैंडर्ड डाइस है। तो फिर आपको अगर स्टैंडर्ड डाइस है तो अपोजिट में तो कुछ सोचना ही नहीं है, और अगर फिर General Dice है तो फिर आपको ये वाले तीन केसेस को इस्तेमाल करना है। तो यानी कि क्वेश्चन में आपको जो जितने भी एंगल्स दिए हुए हैं हाँ, एक डाइस के, उनमें सबसे पहले चीज आपको देखनी है कि ये स्टैंडर्ड डाइस है या General Dice है, और 95% केसेस में वो General Dice ही होगा, और स्टैंडर्ड डाइस है फिर तो बहुत ईजी हो गया क्वेश्चन वो, ठीक है। तो इस तरीके से हमने स्टैंडर्ड डाइस और General Dice के बारे में पढ़ लिया, क्या होता है, कैसे निकालते हैं अपोजिट नंबर्स, और आगे की वीडियोस में हम क्वेश्चंस करेंगे इसके, आगे की वीडियो में हम इसके क्वेश्चंस करेंगे। So that is it for this lecture, thank you.